Hello my YouTube family, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग एकदम अच्छे होंगे। गाइस हम सब ठीक हैं, Husband भी अभी पहले से ठीक है, तो आ, हम मैं भी ठीक हूँ, हम सब ठीक हैं। फ़र्क पड़ता है ना, घर का एक भी मेंबर तकलीफ़ में हो तो फिर अच्छा नहीं लगता, या घर का माहौल ही चेंज हो जाता है। तो अभी मैं आई हूँ नहाकर। आज मैंने बाल वॉश किए हैं बहुत दिन बाद, यानी कि बहुत दिन मीन्स इतने भी दिन नहीं, यानी कि चार पाँच दिन हो गए तो मैंने बाल नहीं धो पा रही थी, तो मैंने बाल धोए। और अभी Husband आए हैं हॉस्पिटल से पट्टी करवा के, उनको बुलाया था तीसरे दिन, यानी कि आज उनको पट्टी करवानी थी दूसरी सिटी जाकर, यानी दूसरी सिटी में वो हॉस्पिटल पड़ता है। तो सच बहुत खुश हो रहा था उनको देख के, वो जैसे ही आए। इतने दिन तो इतना डर रहा था उनसे, इतना डर रहा था, पता नहीं क्या डर बैठ गया, पर अभी थोड़ा सा उनसे आ, खुल रहा था, यानी अभी खुश हो रहा था उनको देख के, वरना तो बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहा था। तो जैसे ही वो आए तो मैंने सोचा मैं दलिया बना देती हूँ उनके लिए। डॉक्टर ने बोला है कि दलिया खाओ। अभी उनको हम लोग जब तक टाँके ना खुले कुछ भी हैवी नहीं दे रहे, बिल्कुल सिंपल सा दलिया है, हल्दी नमक और घी में जीरा डाल के और ऊपर से थोड़ा घी डाल के बस यही दे रही हूँ। और एग दे रहे हैं, दूध दूध दे रहे हैं, एप्पल दे रहे हैं, इसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं दे रहे। ये देखिए कितना सिंपल सा दलिया बनाया है। जैसे ही उनके टाँके खुलेंगे, एक तो मौसम अलग है, बारिश वाला, थोड़ा डर लगता है, तो सीरियसली बताऊँ बहुत डर चुके हैं। और तेरह टाँके हैं, तेरह टाँके बहुत होते हैं। तो जैसे ही उनके टाँके खुलेंगे ना तो फिर और डाइट हैवी कर देंगे, ताकि उनको डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम नहीं आए, क्योंकि चलने फिरने लगेंगे ज़्यादा। वैसे अभी भी जाते हैं जिम तो शाम को, बस वही बाइक या गाड़ी में जाते हैं, तो वो ज़्यादा वर्कआउट वाली बात नहीं होती। फिर धीरे धीरे उनको हर तरह की हेल्दी चीज़ें देंगे जो घर में मैंने मंगवा रखी है, वो धीरे धीरे डाइट बढ़ाएंगे उनके और चीज़ें बढ़ाएंगे उनकी हेल्दी हेल्दी फूड में। अभी तो बस इतना ही दे रहे हैं और सिर्फ तीन चार दिन पाँच दिन और देंगे। डॉक्टर ने पाँच दिन बाद बुलाया है टाँके खुलवाने के लिए। और हम लोगों ने अपना बोरिया बिस्तर नीचे डाल लिया है, क्योंकि सच बहुत शैतान हो चुका है और ये एज ही ऐसी है, बच्चा है, चंचल है, कहीं उनके हाथ पे जंप कर दिया तो बहुत डर लग रहा है। तो मैंने उसको क्या किया, हम लोग हम दोनों ने नीचे ही अपना बोरिया बिस्तर डाल लिया, तो हम लोग नीचे बैठे थे और उनको ऊपर सुला रखा था। होता ही है, रिस्क लेना बिल्कुल नहीं बनता, तो मैं तो रिस्क बिल्कुल नहीं ले सकती। और सच इतना छोटा उसको कुछ पता है नहीं, तो हम लोग नीचे बैठ के मस्ती कर रहे थे और साथ में बाल सुखा रही थी। गाइज़ ये टाइम हो चुका होगा शायद बारह एक बजे का, एक बजे के आसपास का। और मेरे और थोड़ा हर चीज़ लेट ही हुई, क्योंकि होता ही आराम से ही उठे थे Husband, तो आराम से ही उठते हैं दस ग्यारह बजे तक, क्योंकि दवाइयाँ हैं उनकी, नशे वाली है, पेन किलर है, तो वो आराम से, इतना दर्द में है तो वो आराम से उठे। तो बस उसके बाद वो हॉस्पिटल गए। हॉस्पिटल गए तो मैंने पीछे से सच को नहलाया, मैं नहाई, सफाई करी, ये वो जो बेसिक जो होती है Ghar ke kaam, बेसिक आप लोगों को पता ही है, बर्तन वर्तन का सफाई का ये वो। बस हमारा चाय बिस्किट यही नाश्ता हुआ था और कुछ नहीं हुआ था। तो दलिया मैंने इनके लिए बनाया और अब दलिया ला के दूँगी, ये दलिया खाएंगे। और आ, सही बताऊँ तो आज मैं भी दलिया ही खाऊँगी, टेस्टी लगता है, ऐसा नहीं है घी में अच्छा लगता है। उसके बाद मैं अपने लिए कुछ देखूँगी क्या करना है। सच को तो वैसे ही दलिया बहुत पसंद है, ये बच्चा है, दलिया खिचड़ी इसके लिए तो बहुत हेल्दी है, तो ये तो वैसे ही बहुत पसंद कर रहा है। और दिन में हम देखेंगे कोई तीन चार बजे तक क्या खाना है, अभी तो हम लोग वही खाएंगे। और अभी सच को दूध पिला रही थी क्योंकि मैं ये नहा के ही आया था, इतने में वो आ गए थे। इसको मैंने नहलाया, वो आ गए और मैंने अपने व्लॉग की शुरुआत करी थी। तो जैसे ही मैंने शुरुआत करी, यानी मैंने थोड़ा सा बाल वाल सुखा रही थी, अपना छोटा मोटा मेकअप <laughs> नहाने के बाद जो मैं करती हूँ वो मैं कर रही थी, लिपस्टिक वगैरह लगा रही थी जो भी है, इतने में वो आ गए थे तो मैंने उनको भी व्लॉग में ले लिया था। तो बस सच बहुत मस्ती कर रहा था यहाँ पे। और अभी ये सो गया तो मैंने सोचा मैं इसको थोड़ा सा कुछ पतला सा उड़ा देती हूँ। और ये देखिए ऐसा दलिया है और इतना घी डाल देती हूँ तो थोड़ा टेस्ट भी बढ़ जाता है और अच्छा भी, घी तो कोई ख़राब बात तो है नहीं, गाय का घी अच्छा। और अभी मैं भी उनके साथ खा रही थी, सच सो गया था, इच्छा नहीं हो रही थी पर लेट हो रही थी काफ़ी, मैंने सोचा खा लेती हूँ, जब वो सच उठेगा तो सच को भी खिला दूँगी। तो साथ ही साथ हम लोग बातें भी कर रहे थे और हम दोनों ही खा रहे थे। बस भगवान करे जल्दी से ठीक हो जाए, इनके टाँके खुल जाए, आधी टेंशन हल हो जाएगी। बस आ, अच्छा नहीं लग रहा थोड़ा सा, बहुत ही ज़्यादा एक होता है ना, उनको मैं वापस जल्दी से वैसे ही देखना चाहती हूँ, जल्दी से ठीक हो जाए। और अभी सच सोया था और वो बोले मैं बोर हो रहा हूँ, मुझे टीवी देखना है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं उसको उसके उसके पास हो जाती हूँ ना तो वो उठता नहीं है, चाहे टीवी टीवी की वॉल्यूम कितनी भी तेज़ हो, तो बीच बीच में वो उठ रहा था, फिर मैं उसके पास ऐसे चिपका रही थी उसको। तो अब सच उठ गया तो इसको भी मैंने सोचा दलिया खिला दूँ। बिल्कुल इच्छा नहीं होती, छोटा बाबू भूखा हो, छोटा बाबू ने कुछ ना खाया हो, भूखा मीन्स वैसे भूखा नहीं था, पर खाना तो जो हम खा, जो मैं खाती हूँ ना, थोड़ा सा वो भी खा ले तो अच्छा लगता है, भले थोड़ा सा खाए, खाता तो थोड़ा सा ये बच्चा है। और वो अपने पापा को उठ उठ के देख रहा था, इतना ही काफ़ी है, वरना इतने दिन से तो इतना भी नहीं देख रहा था। आ, सच बिल दो दिन तो बिल्कुल परेशान नहीं किया, अभी बहुत परेशान कर रहा है। और अभी मैं अपने लिए चाय बना रही थी, बहुत सर्दी लग रही थी, ठंड पता नहीं बारिश का मौसम है शायद इसलिए, फ़ैन तो मैं एनी टाइम रखती हूँ। तो मैंने सोचा मैं मेरे लिए चाय बना लेती हूँ, उनको एप्पल काट के दे देती हूँ। तो एप्पल, दूध और दलिया और एग, बस यही चीज़ें चल रही और कुछ नहीं ज़्यादा। बस गाइस यही था आज का मेरा रूटीन। Husband को क्या-क्या चीज़ें दे रहे हैं, क्या दोपहर का रूटीन है, ये दोपहर का ही है जो भी है। और बस बच्चे के साथ Husband को अभी, Husband की भी केयर कर रही हूँ और घर का काम भी करते हैं, मैनेज कर रही हूँ, बस धीरे धीरे हो जाएगा, कुछ नहीं, सब हो जाता है, बस जल्दी से ठीक हो जाए। और गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों को मेरे Vlogs पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और मेरे चैनल को शेयर करना और लाइक तो ज़रूर करना गाइस।
और आज के लिए बस इतना ही। Thank you जो आप लोग कमेंट्स करते प्यारे प्यारे। Bye bye.